तो इधर रूस युक्रेन युद को एक साल पूरा हुआ उधर पुतिन ने अपने पांच एटम बंब का नाम पूरी दुनिया को बता दिया पुतिन ने अपनी RS-28 मिस्राइल तैनात करने के ओर्डर भी दे दिये है पुतिन का इरादा क्या है ये सवाल बना हुआ है और सवाल ये भी है कि क्या पुतिन अगले कुछ घंटों में किसी बड़े हमले का सिगनल दे रही है और सक्षे स但 अ भु एर ये हाल थे ता rhyme ऑ eh गबेह पाम रस क्या क्या हुआ है उरा बहाए था उरा उरा अ राजिया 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 ये पोतेन का जादू है जो रूस के सिरच वड़ कर बोल रहा है और राजिया ये योक्रेन में चल रहे युद्ध पर पुतिन को समर्थन है जिसका वज़ा है और जिसकी धामत ये मजमा साबित कर रहा है पुतिन का कॉन्फिडेंस राशिया पुतिन का कमांडर आउथा पुतिन का कैरिस्वा पुतिन का ढंका पूरे रूस में बज़ रहा है ये ऐसा मौका है जो पुतिन को बताता है कि उनके एक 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 आक्शन पर रूस की मुहर है पुतिन की बॉडी लैंडविज देखिए पुतिन का रुत्बा देखिए पुतिन का जोश भी देखिए जएदिन्स्वा राशीज्सक्वा नरोदा उरा पुतिन को मिल रही तालियों की गड़गड़ाहट से लेकर पुतिन की बातों पर रूस की अपील को समझें पुतिन बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं मॉस्को के स्टेडियम में पुतिन का ऐसा थमाकेदार कंसर्ण डिफेंडर आफ दफादरलेंड डे के पहले हुआ लेकिन यहां फैले जोशो खरूश की एहमियत बाइडन के योकरेन दोरे के बाद और बढ़ गई है बाइडन बहुत खामोशी से कीवा है और पुतिन को चैलेंज करके चले गए लेकिन अब पुतिन ने अपने पांच सबसे खास हत्यारों का नाम बता कर एक बार फिर साबित किया है कि दुनिया की कोई ताकत नहीं जो रूस को दबा सके पुतिन ने न्यूक्लियर ट्राइट की बात की है यानि साफ है कि परमाडू हमले के लिए पुतिन पूरी तरह से तयार है पुतिन ने सार्मत मिसाइल का नाम लिया पुतिन ने किंशल हाइपरसोनिक मिसाइल का नाम लिया पोटेन ने जिरकान हाइपरसोनिक क्रूज मिसाल का नाम लिया, पोटेन ने अपनी नई परमाणू पंडोब बे एंपरर ऐलेक्जंडर त्री के बारे में बताया, पोटेन ने कहा कि उनकी परमाणू हथयार हंड़ेड पोसंट तैयारे. पोटेन ने उक्रेन पर कई हथयार बरसाएं हैं, लेकिन अब भी उनके तरकश में ऐसी तबाही वाले तीर हैं, जिसका मुखाबला अमेरिका क्या, पूरा ने तो नहीं कर सकता. इसमें सबसे बड़ा नाम है RS-28, इस मिसाइल की रेंज 10,000 किलो मेटर से भी ज़ादा है. पोटेन पहले ही खुलम खुला बोल चुके हैं, कि रूज के अस्तित उपर खत्रा आया, तो परमाणू बंप इस्तेमाल नहीं होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं दी जा सकती.